कल रात बाबिया की मृत्यों हो गई दरसल बाबिया अनन्द पदनाब लेक टेंपल के लेक में रहने वाला सतर साल का एक ऐसा मगरमच था जिसने अपने पूरे जीवन में मास का एक तिनका तक नहीं खाया था माला जाता था ये भगवान श्री हरी का सबसे बड़ा जीवित भगत है इसने अपने जीवन के पूरे सतर साल केवल इस मंदिर का प्रशाद याने की चावल में गुड मिलाकर ही खाकर काटा जो भी भगत आते अपने हातों से बाबिया को चावल और गुड का मिश्रण खिलाते है ये कई बार मंदिर में होने वाली आरती में सम्मिलित होने के लिए लेक से निकल कर आरती के समय बहार भी आ जाता आरती खतम होने के बाद लोड भी जाता विश्वास नहीं मानोगे बाबिया जिस लेक में रहता था उस लेक में सैखणों मचलिया थी लेकिन फिर भी आज तक उसने कभी भी एक मचली को नहीं खाया और नाही किसी भी इंसान को इतनी सी खरूज भी पहुचा खल रात याने की शरत पूर्णी मा के शुब रात को बाबी अपना देहत याक के बैकुंट धाम के लिए प्रस्थान कर गया भगवान श्री हरियू से मोक्ष प्रदान करे ओम नमू नारायन आ